हेलो गाइज वेलकम बैक तू मैंने वालोग आप सबच्छे हैं आज मैं जा रहा हूं गूमने यह पता नहीं कहा गूमने जाना है लेकिन जा रहे हैं तो आप मेरे साथ बढ़े यह और देखते हैं मेरा वलाग यह पूरा और रट विलाक्स इसी स्कूर्टी से हमें गूमने हैं और मेरे साथ खुस्बंत भी रहेंगे यह हम लोग आ चुके हैं चाजा जी के दुकान पर चाजा जी एक और यह डड़ी में रता सवाला तू पांच वला दीजिए दुठो मेरे गौं में एक दुकान है लगता है क्या खुस्बंत यह बिल्कुल यह चाजा जी हैं अभी मैं उटेसरा स्कूल में हूं मद भी देले उटेसरा यह 10 प्लस 2 है यहां पर देख सकते हैं और यहां 10 तक इसमें कलास होती है और यहां जो सामने बिल्डिंग आप देख रहे हो इसमें 12 तक ही पड़ाई होते तो इस वार से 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 स्टार्ट हुआ है 23-25 यानि की 2023 से यहां पर बच्चा से अपना खिल रहा है कोई नास्ता वगरा जैसे दिश में मीड़ी मिल का भोजन वगरा तो वो सब कर रहा है अभी जो है बहुत अच्छे टीचर आए हुए है यहां पर खुसवंत भी है खुसवंत को लाए थे अपना स्कूल दिखाने उटेसरा में कैस हता है स्कूल होता है तो यह सकते हैं खुसवंत को इहां स हम लोग निकलते हैं और जिधी वाहर गई हुई है कुछ काम अगेरा देखने गई होंगी आती होगी ए छोटे सरकार क्या नम है आपका इममीद है इसान इधार आई आई आप अरे वाँ है अबन है नूनू है हम लोग हैं दीदी के घर पर ये देखिए कितना जबर दस्त कर दो है ओर वर्ट लग लगाएं कि नेशिए कर देखिए कर दिल में चकिल गथा निस बता बते होता है लेकिन सहीम है दिजाइण ही बहुत मस्त चैना मैं इसान ना यह देखिए दोस्तों इसान के पास कितना सारा जूटान फूरे मि लेका है इधर एथर आओ इसान जूता दिखा है चावल कड़ी और सब्जी साथ में कई सरह पापर दोस्तों हम लोग है महंत मिठ्धु दास उत्तर मादमी कुल दियाल है सल्खुवा और यह इतना बड़ा ग्रॉंड है यह जो आप जगा देख रहो इसमें दुर्गामा की परतिमान लगता है और पूजा होती है दुर्ग देख सकते हो शली करिए बॉलिंग सांदार और याउट यह आप देख सकते हो बहुत सोड़ा जो है बतक बड़ी वाली बतक है ना हंसी है वान टू त्री फोर फाइव सिक सेवन एट एट एंड नाइन टोटल मिलागर के नाइन है यह आज चुका हूं में पेट्रोल पंप के पास और इसमें लेना है पेट्रोल तीन सु रुपए गया है और वाँ पर मसीन हो जागा चालू हम लोग आ चुक एंस सितुहा पूल के पास मैं हूं और मेरे साथ खुशवंत जी है और इंको साफ पानी देखना अच्छा लगता है तो सबसे पहले हम जाते हैं साफ पानी देखते हैं आप भी मेरे साथ साफ पानी देखते हैं आई miraculous दिखातें तॉरशा कंदा वगरा है क कि अब देखे आ चुके हैं और यहाँ पर पानी साफ दिखाते यह कि कितना पानी है पूरा सफ हो अ determiner करते हैं चेसे चीजन एक चुपना लेक है यह देखें कितना साफ कितना साफ पानी, यह देखी, रूग मरो दुम्रो, वाला हो, अचिके कितना साफ पानी है, यह देखिया, वह पते क्या हो गए है, चंड़ीगण में, जैसे सीवेज का है, तो है न, तो हाद है, तो पिर हिमाच्छा साइड जाए, और फिर यहाँ दिखता है, यह बहुत पुराना पूल अंग्रेज के जमाने का पूल है यह जो पूल आप देख रहे हैं यह अग्रेज के जमाने का पूल मचली पकड़ने का इंद्जाम पूला है पानी का बहुत तेज होने के से मिठ्टी कट करके बीच बीच में अंपलीन रूप से उचा हो चुका है और कहीं कई पर गाड़ा उचुका है कि बाहर रहने का जो है ना सबसे बड़ा बैक पॉइंट बोले क्या बोले कि कमी जो होती है इन चीजों की होती है देखे खुला बिल्कुल सोर सरावा सब इनम कंप्ली रूप से खतम है कि पुली उसन का कोई नाम नहीं या कोई काम नहीं निकलिए जब मंच आये निकलिए ज जाके बस जिन्दगी आंख चम चम आते वे चीजे दिखेंगी पर अंदर जो आत्मा है वो तुमारी रही होगी इस गाने की तरह सुन रहे अब जाना के दो लेन बोल दिए आज रो लेन दे वे जी भरके तुना ही होगा बात दोस्तों बिल्कुल सही है सहर में है किया चका देख रहा हो तुम बाहर रहते हो कि माचल जाओ गया तो वहां दिखेगा किसी किसी गाउं थोड़ा बचा लिए अपने नदी को तो ठीक है वरना हर जगा सीवेज मिल चुका है मतलब लोगों ने अपनी नदी जो है गलक जगा बहा दी है जो अश्वी नदी है वो तो दि मैं चान के में सब्सक्राइब ने होता है यहाँ लोग defence करते हैं अच्छा लगता है खेल रही है चर रहा है सब होते होते तो गाउन जननत वन जा एक यह बिल्कुल सही बात है यह अपने गाउं को आगे करेंगे तो बस शहर से अच्छा तो गाउं ही है पुछ में चेहिए यहां पर बस थोड़ा सा रोजगार पैदा कर दो बस और लोगों को रोजगार मिल गया रोजगार हो गया लोग जीवन जीने के लिए यहां पर कोई मंत्री सवाए वरनों यहां तो इतना टैलेंट है ना कि यहीं पर लोग यहां पर आके पड़ेंगे कोई नहीं समय आएगा बोलते हैं जहां कीचर होता है वहीं कमल खिलता है और समय के हिसाब से हम धल भी जाएंगे और पीस भी आएंगे वीविल बाउंस बैक हाँ व वह से भी पुराने समय से यहां पर भगवान बुद को देख लीजिए आप बहुत कुछ है कि आत्मा भी जो एक जैना जैसे इन्सानों की कैद है वहां पर बिचारे वह भी बंध रहते बस दूद निकालते हैं और एक जगा बंध रहते हैं चटने के लिए कुछ जगा देखा जाए तरह से तो पैसा मजबूरी है वरना गाउं में जो है सबकी आत्मा यहीं छूट गई है और शरीर चला गया है शहर आत्मा है गउं में और सरीर है सहर कभी न कभी वापेस आएगा यहां पर दोस्तों डगड़ा बनाया जा रहा है और यहां पर बांस को खारा जा रहा है और यहां पर खुसबंद को मैं दिखा रहा हूं यहां कैसे बनता है इसमें हाथ अकला है इतनी मेहनत के बाबजुद लोग जो हैं इसमें मूल मुलाई करना काम करते हैं इसका इतना ही किस तरह से उसको हाथ से किया जा रहा है बहुत मेहनत है इसमें बाद में फिर मुश्किल हो रहा है ऐसा ही का एक्जाम दिन आया है तो सब्सक्राइब दोस्तों में मुक्ति बहुत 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 पास जो इलापरी सदस रहे चुके हैं और लगातार जो समाजी काड़ हुए इनका भागीदारी रहती है गाजन सुरूप है लगातार हम लोगों को गैड करने का काम भी करते हैं और इनसे हमारा बिलिक कनेक्शन है जब कोई मन होता है तो माते हैं इसे मिलते हैं मुझे बहुत अच्छा लगतार जो है लगवादेट से दो बन ताम बात चीत अलग अल दिली एक शाथी एक लड़का है इसको पढ़ावें इनका बार इंट्रेस्ट सुरू से पहले तिन-चार क्लास तक था पाचमा तक पढ़ाय में जाता था कभी भासन याद किया मन्सपर बोलने की बात है उसमें इंट्रेस्ट लिया अब इनका जयों जयों बढ़ता जा उस आधा है इस में वेहतर हमां असान या पढ़ाय चाहिए को कथि परें परसंद करेगा पढ़ाय को अलागाने के आधा हम बताते हैं बच्चों के सैकोलोजी क्या होता है मानली जी मेरे एक पीचर है वो मेरे को तीर बान सिखा रहे चला ना आलचर बना रहा है अब उसने मेरे को धंग से सिखाये लिए तो मैं दूसरी चीज की तरफी करूंगा जो मुझे एजी लगेगा निशाना तो लगी नही है निशाना तो मेरा अब बेजती तो हो रही कॉंफिडेंस भी नहीं हुझे अब मैं किसी के सामने बूलू तो मेरे पास कॉंफिडेंस नहीं तो मैं क्या करूंगा दूंगा एजी चीज क्या है आसान चीज क्या है तो मैं उसको पकड़ लूगा मुझे जो लग रहा है इस हीटर भी है इतना मस्त चल रहा है तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए गुट नाइट बाबाय टेक केर